नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि लेजिन M टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लेजिन M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और लेजिन M टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि लेजिन M टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, लेजिन M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, लेजिन M टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन लिवोसेट्रिजीन 5MG और मॉन्टेलुकास्ट 10MG होता है, लिवोसेट्रिजीन एक अंटिहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है, जिसका करने में दिक्कत होना और सास लेते समझ सीटी जैसी आवाज आना आदी लक्षणों को नियंत्रन करने वर रोकने में मदद करती है, लेजिन M टैबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों को ठीक करने के लिए लेजिन M ट करीर पर कहीं खुजली होने पर आधी लक्षणों से राहत पाने के लिए लेजिन M टैबलेट का उप्योग किया जाता है। डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानि तवचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर तवचा पर एलर्जी होने पर और तवचा पर रैशेस होने पर भी लेजिन M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। व्यक्तियों में लेजिन M टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेजिन M टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। लेजिन M टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर डॉक्तर बारा साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को लेजन M टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। लेजन M टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको लेजन M टैबलेट को आपके डॉक्तर वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की लेजन M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लेजन M टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। नहीं है कि Lezen M Tablet Pregnant महिलाओं को लुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादा तर डॉक्तर Pregnant महिलाओं को Lezen M Tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं। और स्तनपान करा रही महिलाओं में Lezen M Tablet मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुच सकती हैं। और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती हैं। इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Lezen M Tablet का सेवन करना recommended नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका Lezen M Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुच सकते हैं।